नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ब्रह्मांड के छोर पर क्या है, उस छोर के परे क्या है, क्या साइंस वहां पर पहुंच सकता है? क्या साइंस ब्रह्मांड के अंत तक पहुंच सकता है? अभी के समय में कहना तो बहुत मुश्किल है। अभी के समय में इसका उत्तर होगा इम्पॉसिबल। यदि पहुंच भी जाए तो धरती पर जो मनुष्य हैं उनको इस बात का पता लगना कि कोई रॉकेट या कोई स्पेस शटल वहां तक पहुंचा है, वो संभव नहीं हो पाएगा। जब तक वो सूचना यहाँ तक पहुंचेगी तब तक बहुत कुछ परिवर्तित हो चुकी होगी हमारी ये धरती और मानव समाज। परंतु यदि हमारे उपनिषदों में, वेदों में और अब नासा के भी द्वारा अप्रूव्ड जो कॉन्सेप्ट है, यत पिंडे तत ब्रह्मांडे, अर्थात जो कुछ भी ब्रह्मांड में है वही सब हमारे शरीर के भीतर भी है। हमारे शरीर में भी अनेकों ब्रह्मांड हैं। तब इस कॉन्सेप्ट को समझते हुए हमारे शरीर में ही जो ब्रह्मांड है, क्या उसके छोर तक पहुंचा जा सकता है? अब इसका उत्तर होगा हाँ, ऐसा करा जा सकता है, क्योंकि शरीर को तो हम समझ रहे हैं, शरीर की अपनी एक लिमिट है, हम जान सकते हैं कैसे, परंतु इसको समझने के लिए हम आधुनिक विज्ञान की जो टेक्नोलॉजी इत्यादि हैं उसका सहारा नहीं ले सकते हैं, क्योंकि हमारे शरीर के भीतर भी बहुत से और सूक्ष्म शरीर हैं। और यहीं पर ही फिर आता है अध्यात्म। इस वीडियो में हम जानेंगे कि ब्रह्मांड के छोर पर क्या है, महाशंभु कौन है, कामेश्वर शिव कौन है, पंचवक्त्र महादेव कौन है, कामेश्वरी कौन है, देवी ललिता कौन है और कौन है भंडासुर। ये सभी जो बातें हैं इन सभी के बहुत गहरे रहस्य हैं जो तंत्र के माध्यम से ही समझ आ सकते हैं। इस वीडियो को आप अंत तक अवश्य ही देखिएगा और ये जो पूरा वीडियो है ये एक श्रृंखला की तरह चलेगा, अर्थात हम विभिन्न वीडियो लेकर के आएंगे इस पूरे प्रकरण को समझने के लिए, देवी ललिता के रहस्य को समझने के लिए, तीसरी Mahavidya tripura sundari के रहस्य को समझने के लिए, कथा है, कथा के पीछे जुड़े हुए रहस्य हैं। एक एक पात्र, एक एक इवेंट का एक एक रहस्य है, बहुत ही गूढ़। और इसी कारण मैं इस कथा को सरल करके नहीं बताऊंगा, जैसी ये कथा है वैसा मैं आपको बताऊंगा और साथ ही साथ इसके जो रहस्य हैं उनका भी उद्घाटन मैं उसी प्रकार क्रमबद्ध रूप से करता रहूंगा। यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे मेरा अनुरोध है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब तो कर ही लें, ऑल नोटिफिकेशंस का भी आप वो बेल आइकन जो होता है उसे दबा दें। यदि आप हमारे चैनल के साथ में जुड़े हुए हैं तब भी बेल आइकन को आप अवश्य दबा दें, क्योंकि इस वीडियो के बाद जितने भी वीडियोस आएंगे वो क्रमबद्ध रूप से देवी ललिता, tripura sundari, बाला, तीसरी महाविद्या, इनके रहस्य उद्घाटन के बारे में ही होगा। अब सबसे पहले हमें जानना होगा कि देवी ललिता का प्रादुर्भाव कैसे हुआ, क्यों हुआ। कथा ब्रह्मांड पुराण की है। 18 महापुराणों में अंतिम महापुराण आता है ब्रह्मांड पुराण। ये शाक्त जो संप्रदाय है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है। इसमें तंत्र के बारे में बहुत से गूढ़ रहस्य बताए गए हैं। तंत्र जो अध्यात्म के साथ में जुड़ा हुआ है, तंत्र जो अद्वैत भाव के साथ में जुड़ा हुआ है। ये जो कथा है ये आरंभ होती है ऋषि अगस्त्य और भगवान हयग्रीव के संवाद के साथ। इसका नाम ब्रह्मांड पुराण के उत्तरखंड में आता है ललिता उपाख्यान, यानी देवी ललिता का उपाख्यान, उनके बारे में कथा। मुनि अगस्त्य कलयुग में मानव की जो दुर्दशा हो रही थी उसे देख करके बड़े चिंतित हो जाते हैं। भगवान विष्णु का वो ध्यान करते हैं। भगवान विष्णु से पूछते हैं कि क्या कोई ऐसी सुविधा है, क्या कोई ऐसा तारणहार है जो कलयुग में मानव जाति का उद्धार कर सके, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष इसकी प्राप्ति मानव को करा सके। तब भगवान विष्णु अपने ही अवतार भगवान हयग्रीव को आदेश देते हैं कि वे मुनि अगस्त्य के ये जो प्रश्न है, उनकी जो ये दुविधा है, उसका उत्तर दें, उसका समाधान करें। और फिर यहीं से आरंभ होती है भंडासुर की कथा। कथा आरंभ होती है दक्ष प्रजापति के यज्ञ के साथ। हम सभी को इसके बारे में पता होगा। यज्ञ होता है, परंतु महादेव और देवी सती को आमंत्रित नहीं किया गया है। दक्ष प्रजापति महादेव से प्रसन्न नहीं रहते थे। देवी सती क्षुब्ध हो जाती हैं। महादेव का उस यज्ञ में जाने का मन नहीं है, परंतु देवी सती स्वयं ही जाती हैं। पाती हैं कि वहां पर तो महादेव के लिए कोई स्थान ही नहीं है। वे उसी यज्ञ की वेदी में स्वयं को भस्म कर देती हैं। महादेव रुष्ट हो जाते हैं, भद्रकाली और वीरभद्र को उत्पन्न करते हैं, पूरा हवन तहस नहस हो जाता है, परंतु महादेव चले जाते हैं चिर समाधि में। अब इसी का लाभ उठा करके एक और असुर होता है तारकासुर। वो ब्रह्मदेव को प्रसन्न करके ये वरदान प्राप्त करता है कि उसका अंत केवल महादेव के ही पुत्र कर पाए, परंतु महादेव तो हैं चिर समाधि में। देवता जाते हैं मनमथ के पास। मनमथ ही कामदेव है, परंतु अभी इनका नाम कामदेव नहीं है। मनमथ अपनी पत्नी रति के साथ अपने मित्र वसंत के यहां पर आते हैं पृथ्वी पर। मनमथ पांच बाण छोड़ते हैं महादेव पर। महादेव की समाधि भंग हो जाती है, परंतु उनका त्रिनेत्र खुलता है और मनमथ भस्म हो जाते हैं। यहां तक की कथा हम सभी को पता है, परंतु अब यहां से जो मूल कथा है वो आरंभ होती है। मनमथ की जो राख है उसके साथ शिवगण के जो गणेश्वर हैं वे एक आकृति बनाते हैं। ये जो गणेश्वर हैं ये कुछ ग्रंथों में चित्रकर्मा के नाम से जाने जाते हैं, कुछ में गणपति के। तो जो चित्रकर्मा है वो एक आकृति बनाते हैं इसी मनमथ की राख के साथ, भस्म के साथ। इस आकृति को वो ले जाकर के महादेव के सामने खड़ा कर देते हैं। महादेव के तेज से उस आकृति में प्राण आ जाते हैं। चित्रकर्मा प्रसन्न हो जाते हैं। वे अब इस आकृति, अब इस जीव को शतरुद्रीय मंत्र देते हैं। ये जो जीव है ये शतरुद्रीय मंत्र का जप करता है, तपस्या करता है। महादेव प्रसन्न होते हैं और कुछ वरदान देते हैं। ये सभी ब्रह्मदेव देख रहे होते हैं। वरदान में पहला वर होता है कि जो भी इस जीव के सम्मुख शत्रु होगा उसकी आधी शक्ति इस जीव को प्राप्त हो जाएगी। दूसरा कि कोई भी अस्त्र इस जीव का भेदन नहीं कर पाएगा। और तीसरा कि ये साठ हजार वर्षों तक राज करेगा।
ये वरदान देकर के महादेव तो अंतर्धान हो जाते हैं, परंतु जब ब्रह्मदेव ये सब देखते हैं तब उनके मुख से सहसा ही निकल जाता है भंड भंड भंड, अर्थात धूर्त। भंड का अर्थ होता है धूर्त, यानी ये तपस्या तो कर ली है, महादेव से वरदान प्राप्त कर लिया है, परंतु इसके मन में कुछ और है। वहीं से इस जीव का नाम पड़ जाता है भंड। इसी मनमथ की राख के साथ दो और जीव जन्म लेते हैं। एक का नाम होता है विशुक्र और दूसरे का नाम होता है विषांग। ये दोनों मिलकर के भंड को असुर बना देते हैं, अर्थात उसकी बुद्धि को भ्रष्ट कर देते हैं, उसे असुर बना देते हैं और तभी से इस जीव का नाम पड़ जाता है भंडासुर। अब इसके पास में तो असीम शक्ति है, वहीं पर ही वो जो बची हुई राख होती है उससे और भी अन्य असुर उत्पन्न होते हैं। अक्षौहिणी सेना उत्पन्न हो जाती है इसी मनमथ की राख के साथ। मनमथ कामदेव ही है, अर्थात काम, काम का ही रूप है ये। तो जो पूरी सेना है, ये जो विषांग है, ये जो विशुक्र है, ये सभी भंडासुर के साथ इसी काम का एक और विभत्स रूप है। अब जब इतनी बड़ी सेना हो गई है असुरों की, तब वहां पर शुक्राचार्य आते हैं। शुक्राचार्य इनके लिए एक हवन, इनके लिए नित्य कर्म इत्यादि की व्यवस्था करते हैं। इनको आदेश देते हैं कि तुम होम करते रहो, महादेव की तपस्या साधना, इनका, इनकी आराधना करते रहो। फिर दैत्यों के ही जो आर्किटेक्ट हैं उनसे एक नगरी बनाई जाती है, शून्याक। भंडासुर की चार पत्नियां भी होती हैं, चित्रांगी, सुंदरी, कुमुदिनी और सम्मोहिनी। अब एक एक नाम जो है इस पूरी कथा में, एक एक पात्र जो है, इनका नाम, इनका अर्थ और जितनी भी घटनाएं हो रही हैं उन सभी के जो रहस्य हैं उनको जानना बहुत आवश्यक है। परंतु इस कथा में अभी इस समय हम उसे नहीं समझेंगे, पहले हम कथा को समझते हैं। परंतु ये मैं आपको अभी से ही बता रहा हूं कि अंत तक देखिए, क्योंकि जब सारी घटनाएं, जब इनके रहस्यों का आपको पता चलेगा तब आप समझ पाएंगे इनका नाम इस प्रकार से क्यों है, ये घटनाएं इस प्रकार से ही क्यों हुई हैं। अब जब चार पत्नियां भी हैं भंडासुर के पास में, दो भाई भी हैं, पूरी सेना है, पुत्र भी हो गए हैं, तब भंडासुर के मन में आता है कि देवता जो हैं वो तो हमारे शत्रु हैं, इन्हें हरा देना चाहिए।
तब ऐसे में विशुक्र आता है धरती पर, विषांग जाता है रसातल में, यानी पाताल जो होते हैं नर्क, उसमें रसातल में वो जाता है। और स्वयं भंडासुर देवताओं और त्रिदेवों के पास जाता है। अब यहां पर ये किस प्रकार से उनके पतन का कारण बनते हैं? ये वायु का रूप लेते हैं। यहां पर ये वायु के रूप में सभी के शरीर में चले जाते हैं और उनके वीर्य को, स्पर्म को सुखाते हैं। बहुत आवश्यक है यहां पर यह समझना कि इन्होंने कोई चढ़ाई नहीं करी, देवताओं के साथ में इनका कोई घमासान युद्ध नहीं हुआ। ये सभी वायु का रूप लेते हैं, देवताओं, त्रिदेवों, मनुष्यों और जो रसातल में जो नाग इत्यादि जो हैं, इन सभी के शरीर में जाकर के उनको सुखा देते हैं। उनकी जो अग्नि होती है उसे बुझा देते हैं। सभी के शरीर शुष्क पड़ जाते हैं, उनसे कांति समाप्त हो जाती है। और ये सभी क्यों होता है? क्योंकि ये इन सभी के भीतर जो वीर्य है, जो स्पर्म है, उसे सुखा देते हैं। तंत्र में, योग में ब्रह्मचर्य का पालन बहुत आवश्यक होता है। इन सभी में, अध्यात्म में भी, अध्यात्म के जितने भी रूप हैं, इन सभी में वीर्य की रक्षा बहुत महत्वपूर्ण होती है। kundalini का जो जागरण होता है वो इस ही वीर के साथ में होता है। सुषुम्ना में ही ये वीर ऊपर की ओर उठता है, परंतु वो एक अलग रहस्य है, उस पर हम बाद में आएंगे। अब जब ये सारे असुर देवताओं, त्रिदेवों और रसातल के भी जितने भी जीव हैं, मनुष्य हैं, इन सभी के शरीर में जाते हैं तो किसी में भी किसी भी प्रकार की क्रिया करने की क्षमता नहीं रहती है। मनुष्य जप, हवन इत्यादि सब बंद कर देते हैं, देवताओं की शक्ति क्षीण हो जाती है। अब क्या करें? ये सभी ब्रह्मदेव के साथ पहुंचते हैं भगवान विष्णु के पास। भगवान विष्णु ध्यान में है, भगवान विष्णु का स्तवन करते हैं, वे जागते हैं, वे कहते हैं कि मैं आप सभी की स्थिति से परिचित हूं, क्योंकि मेरा भी स्वयं देवी लक्ष्मी के प्रति कोई आकर्षण नहीं रह गया है, मुझ में भी कोई तेज अब नहीं है।
तब ये सभी अर्थात भगवान विष्णु, महादेव, ब्रह्मदेव, सभी देवता, सभी ऋषिगण, ये सभी पहुंचते हैं ब्रह्मांड के छोर पर। ब्रह्मांड के अंत तक ये सभी पहुंचते हैं। क्या देखते हैं? ब्रह्मांड का जो अंत है वहां पर एक बहुत बड़ी सी विशाल काय अंतहीन दीवार है। इस दीवार को तोड़ा जाता है सहस्त्रों हाथियों के साथ। हाथियों की मदद से, उनकी सहायता से इस पूरी दीवार को तोड़ा जाता है, उसमें एक छिद्र बनाया जाता है। अब यहाँ पर हमें याद दिलाना बहुत आवश्यक है, याद करना बहुत आवश्यक है कि ये सब हम बात कर रहे हैं तब जब हम ब्रह्मांड को स्वयं के भीतर देख रहे हैं, यानी हम बात कर रहे हैं स्वयं के भीतर का जो ब्रह्मांड है उसके छोर पर पहुंच करके क्या हुआ, क्या है, उसको समझने के लिए हम ये सारी बातें कर रहे हैं। हाथियों का यहाँ पर जो लेख आया है ये भी बहुत ही रहस्यमय है, परंतु इस पर बाद में चर्चा करेंगे। जब उसमें छिद्र करा जाता है, सभी उस ओर पहुंचते हैं, तब ये देखते हैं कि यहां तो चैतन्य आकाश है, चिदाकाश है, और इस चिदाकाश में ही इसी का रूप लिए हुए महाशंभु हैं। ये सभी महाशंभु का स्तवन करते हैं, उनकी आराधना करते हैं। तब महाशंभु एक आकार लेकर के, अभी तक वो निराकार है, महाशंभु एक आकार लेकर के इनके सामने उपस्थित होते हैं। उनके साथ ही में परमेश्वरी भी है। इन महाशंभु के हाथ में एक शूल है और कपाल है। जब आप इस आकृति को समझेंगे तो ये आकृति ही bhairav का भी रूप है। कपाल हाथ में, शूल है। जो परमेश्वरी है उनके हाथ में एक हाथ में एक पुस्तक है और पाश है। अब महाशंभु इन सभी देवताओं को, ऋषियों को कहते हैं कि प्रलय जो मेरे ही अधीन है वो तीन प्रकार की होती है। एक महाप्रलय, दूसरी अवान्तर प्रलय और तीसरी काम प्रलय। ये शायद आपने पहली बार सुना होगा, बहुत ही रहस्यमय बातें हैं। फिर वे बताते हैं इसका अर्थ क्या है। महाशंभु कहते हैं महाप्रलय तब है जब संपूर्ण ब्रह्मांड का अंत होता है, वो मेरे अधीन है, उसका देवता मैं हूं।
अवान्तर प्रलय जिसके अधीन है वे हैं भगवान महाविष्णु। तो जितने भी मनवंतर होते हैं, फिर प्रलय होता है, पुनः फिर युगों की स्थापना होती है, ये सभी जो है ये भगवान विष्णु के अधीन है। तीसरी जो प्रलय है वो है काम प्रलय, जो परमेश्वरी देवी ललिता के अधीन है। आप जिस स्थिति से आप सभी जूझ रहे हैं वो और उसके लिए काम प्रलय का होना बहुत आवश्यक है। फिर महाशंभु बताते हैं कि एक महायाग की व्यवस्था करें, यानी एक महायज्ञ की आप व्यवस्था करिए। ये जो शब्द हैं ये इसी ब्रह्मांड पुराण के शब्द हैं, इसी में इनका यहाँ पर प्रयोग कर रहा हूँ। महायाग, महायज्ञ की आप व्यवस्था करें जिसमें आहुति के रूप में सभी देवताओं को इंद्र सहित अपने आप का बलिदान देना होगा। फिर आरंभ होता है इस यज्ञ की वेदी को बनाना, इस यज्ञ का आयोजन करना। एक पूरे समुद्र को सुखाया जाता है, वहां पर चिदाग्नि प्रज्वलित करी जाती है, आहुतियां होती हैं। आठ मंत्र पढ़ते हैं स्वयं महाशंभु, आठ मंत्र और आठ होम होते हैं। और फिर आहुति के रूप में सभी देवता स्वयं को उस अग्नि में समाहित कर देते हैं। फिर प्रादुर्भाव होता है देवी ललिता का। इस वीडियो को मैं यहीं पर ही समाप्त करता हूं, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, कोई अर्थ नहीं रहेगा यदि हमें यहाँ तक की कथा ध्यान नहीं रहे। अगले वीडियो में इसी कथा को मैं आगे बढ़ाऊंगा देवी ललिता के बारे में, और विस्तृत रूप से हम उस वीडियो में, उस कथा में समझेंगे। फिर हम एक एक करके संपूर्ण रहस्य को भी समझेंगे। ये सभी बातें जुड़ी हैं श्री चक्र के साथ, श्री यंत्र के साथ, श्री विद्या के साथ। आशा करता हूं कि आपको अभी तक की ये कथा, जो कुछ कुछ रहस्य मैंने आपको बताए हैं, ये सभी आपको आनंददायक लगे होंगे। आप और अधिक इच्छुक हुए होंगे इसके आगे की कथा को जानने के लिए। यदि ऐसा है तो कृपया करके इस वीडियो को आप लाइक अवश्य करिए, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, जैसे मैंने पहले भी कहा था। बेल आइकन को आप कृपया करके दबाएं, और यदि आपका मन हो तो आप हमें श्री सहयोग भी प्रदान कर सकते हैं। डिटेल्स कमेंट सेक्शन में जो पहला कमेंट पिंड है वहाँ पर दिए गए हैं। शीघ्र ही मैं आपके सम्मुख पुनः आऊँगा इसी कथा को आगे बढ़ाते हुए। तब तक के लिए मुझे यानी सिद्धार्थ को आप जाने की अनुमति दीजिए। धन्यवाद।